हलो फ्रेंट्स हाव आर यू कैसे हैं आप सब गोल्डन बैट रोहिश शर्मा का हो सकता था या फिर हो सकता था डैविड वार्नर का लेकिन अब दोनों ही टी में वर्ल्ल कप फाइनल में नहीं है अब यहां दो बैट्समेन ऐसे हैं जो इस रेस में सबसे आगे हैं या जिनके पास चांस है इसे लेने का वो कौन से हैं जानने के लिए वीडियो को लास तक देखें वेल्कम बैक फ्रेंड्स हम बात कर रहे थे गोल्डन बैट की रोहिश शर्मा जिन्होंने 9 मैचिज में 648 रन बनाए और और उन्होंने यहां 5 सेंचुरी का जबरदस रिकॉर्ड बना उसकी हम बाद में बात करेंगे कि तेंदूलकर का रिकॉर्ड क्या था और वो उनसे कितने रन से पिछे रह गए लेकिन अभी हम बात करेंगे गोल्डन बैट की रोहिश शर्मा सेमी फाइनल में न्यूजिलेंड के खिलाफ सिर्फ एक रन बना कर आउट हुए और इस तरह स उन्होंने पूरे टूर्नामेंट में 648 रन बनाए जो कि सर्वादिक हैं अभी तक सर्वादिक हैं और उसके बाद ऑस्ट्रेलियन स्कीपर डैविड वार्नर के पास ये चांस था कि वो इसे हत्या ले लेकिन वो रोहिश शर्मा से महज एक रन पीछे रह गए यहां हम शाक गोल्डन बैट लेने का आईए वर्ल्ड कप में इनके आंकडों पर थोड़ी नजर डालते हैं केन विल्यमसन की बात करें तो वो अभी इस वर्ल्ड कप में 548 रन के साथ बरकरार हैं उनका एक मैच बाकी है यानि कि उन्हें रोहिश शर्मा का रिकॉर्ड तोड़ने के लि फ्रेंट्स वैसे तो इस अचीवमेंट के लिए सिर्फ सरवाधिक होना ही काफी नहीं है उसके लिए रन रेट और दूसरे काफी सारे चीज़ें माइने रखती हैं खेर आपको क्या लगता है कि गोल्डन बैट के लिए कौन डिजर्व करता है पूरे टूर्नामेंट में ज उस दिन अगर न्यूजिलेंड के खिलाफ उनका परदर्शन अच्छा होता सारी कंडिशन्स हमारे फैवर में होती तो आज कई सारे और रिकॉर्ड होते और आज फाइनल में हम होते और यहां भी कई सारे रिकॉर्ड बनने थे फिर भी रोहिश चेर्मा के 648 रन थर्ड सारियस्ट रिकॉर्ड है वर्ल्ल कप में तेंदूलकर और मैथ्यू हैडन के बाद अब भारतिय टीम वेस्ट इंडीज की त्यारी कर रही है ओडियाई और टी ट्वेंटी मैचेस का स्ट्यूल मैं अरड़ी अप कर चुका हूँ उपर लिंक है जरूर देखें और यहां और इन दोनों सीरिज में हमारे कैप्टन होंगे रोहिश शर्मा प्लेइंग 11 में और क्या-क्या चेंजिस किये गए हैं जरूर देखें अभी के लिए बस यही मिलेंगे वर्ल्ल कप फाइनल मैच के बाद तब तक के लिए जहें झाल झाल